लश्कर तैयबा से ताल्लुक रखने वाला उजैर खान 26 जुलाई 2022 से था लापता। कई आतंकी हमलों में इससे पहले भी शामिल रहा। साउथ कश्मीर के अनंतनाग जिले में बुधवार से सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच मुठभेड़ जारी है। सेना और जम्मू कश्मीर पुलिस की कार्रवाई को अंजाम दे रही है। कोकरनाग के गदोल कस्बे में दो लश्कर तैयबा के आतंकी छुपे हुए हैं। इनमें एक लोकल और दूसरा विदेशी बताया जा रहा है। इसी बीच जो रिहायशी आतंकी है उसका नाम उजैर खान है। 28 वर्षा नागम गांव से ताल्लुक रखता है। 26 जुलाई 2022 से लापता बताया जा रहा था। उसी दौरान उसने आतंकी संगठन लश्कर तैयबा को ज्वाइन किया। कई आतंकी हमलों में इससे पहले भी शामिल रहा है उजैर खान, इसीलिए उसे ए प्लस की कैटेगरी में वांटेड रखा गया है। उस पर 10 लाख रुपए का इनाम भी घोषित कर दिया गया है। एनकाउंटर साइट पर उसके साथ एक विदेशी आतंकी भी मौजूद है, जिसकी शिनाख्त फिलहाल नहीं पाई गई। पूरा नाम उजैर अहमद खान। अनंतनाग एनकाउंटर 2023 का मुख्य चेहरा यही उजैर खान बताया जा रहा है और इस आतंकी हमले की जिम्मेदारी टीआरएफ ने उठाई है। टीआरएफ का मुखिया शेख सज्जाद गुल है और टीआरएफ ने जम्मू कश्मीर में इससे पहले भी काफी सारी टारगेट किलिंग्स को अंजाम दिया है। ये मुठभेड़ पिछले छह दिन से चल रही है और अंदाजा लगाया जा सकता है कि आतंकियों को खाने पीने की कोई कमी नहीं है। ये मुठभेड़ चुनौती भरा है, पर सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार चप्पे चप्पे पर तैनात हैं।